हेलो वेलकम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे MP board Sanskrit Surbhi class eight chapter nineteen प्रियदर्शिनी इन्दिरा नवदशः पाठः। अब नवदश मतलब होता है नाइनटीन, उन्नीस, तो उन्नीस नंबर पाठ को आज हम पढ़ेंगे, उसका translation हम जानेंगे। तो चैप्टर का नाम क्या है? प्रियदर्शिनी इन्दिरा, मीन्स सुंदर या सुंदर दर्शन वाली इंदिरा। तो देखिए, अस्माभिः प्रियदर्शिन्याः इंदिरायाः दर्शनमनेकधा कृतम्। हम सबके द्वारा सुंदर इंदिरा का दर्शन कई बार किया गया। कोटिजनैः तस्याः ऊर्जस्वलानि भाषणानि श्रुतानि। कोटि अर्थात करोड़, करोड़ लोगों के द्वारा उनके तेजस्वी भाषणों को सुना गया। सहस्रैः बालकैः तस्याः हस्ताभ्यां सस्नेहं प्रदत्ताः पुष्पमालाः गृहीता। अतः दिवंगतापि सा देवी अस्माकं कृते वर्तमाने वास्ति। अब देखिए क्या लाइन है, सहस्रैः बालकैः हजारों बालकों के द्वारा, तस्याः हस्ताभ्याम उनके हाथों से, सस्नेहम प्रेम पूर्वक, प्रदत्ता दी गई, पुष्पमालाः गृहीता पुष्पमाला ली गई। पुष्पमाला अर्थात फूलों की माला। अतः इसीलिए दिवंगतापि मरकर भी सा देवी वह देवी अस्माकं कृते हमारे लिए वर्तमाने वास्ति उपस्थित ही है। अर्थात हजारों बालकों के द्वारा उनके हाथों से प्रेम पूर्वक दी गई पुष्पमाला ली गई, इसीलिए मरकर भी वह देवी हमारे अभी भी साथ है। ठीक है। सो स्टूडेंट्स, जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ताकि उनको भी इस वीडियो से बेनिफिट मिले, वो भी इस चैप्टर को अच्छे से समझे। तो चलिए आगे देखते हैं। तस्याः जन्म प्रयागनगरे 1917 तमे ख्रीष्टाब्दे आनंद भवन नामकै पैतृकगृहे अभवत्।
तस्याः जन्म अर्थात उनका जन्म प्रयाग नगरे, प्रयाग नगर में अर्थात प्रयागराज में, अर्थात इलाहाबाद, जिसका पहले नाम था इलाहाबाद, अभी प्रयागराज हुआ है। तो प्रयाग नगर या प्रयाग नगर में 1917 ईस्वी में आनंद भवन नामक पैतृक घर पर हुआ। पैतृक घर अर्थात पिता का जो खानदानी घर है उस घर में हुआ। जवाहरलाल नेहरू तस्याः पिता कमला नेहरू च जननी अभवत्। अर्थात जवाहरलाल नेहरू उनके पिता और कमला नेहरू उनकी माता थी। तो इंदिरा गांधी मतलब जो इंदिरा के पिता का नाम जवाहरलाल नेहरू और माता का नाम कमला नेहरू। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इंदिरायाः प्रारंभिकी शिक्षा प्रयागे पुना नगर नगरे च अभवत्। अर्थात इंदिरा की प्रारंभिक शिक्षा, जो प्राइमरी एजुकेशन, जो शुरू की जो एजुकेशन, वो प्रयाग और पूना नगर में हुई थी। तेषु दिवसेषु आनंद भवनम स्वतंत्रता आंदोलनस्य केन्द्रम् आसीत्। उन दिनों में, तेषु दिवसेषु उन दिनों में स्वतंत्रता आंदोलन का जो केंद्र था वो क्या था? आनंद भवन। अर्थात उन दिनों में आनंद भवन स्वतंत्रता आंदोलन का केंद्र था। और फिर उसके बाद सर्वे राष्ट्रीयाः नेतारः तत्रागच्छन्, और सभी राष्ट्रीय नेता वहाँ आते थे। इंदिरा तेभ्यः देशभक्तेः संघर्षशीलतायाश्च संस्कारान् गृह्णात्। अर्थात इंदिरा ने इंदिरा ने क्या किया? उनसे देशभक्ति और संघर्षशीलता के संस्कारों को ग्रहण किया। मतलब उनका जन्म जो हुआ था वो उनके पैतृक घर में हुआ था, आनंद भवन में, और वहाँ पे जो स्वतंत्रता आंदोलन के लिए जो दे जो लोग आते रहते हैं, मतलब जो लोग आते थे, जो नेता आते थे, राष्ट्रीय नेता आते थे, मतलब उस वक्त इंडिपेंडेंस के लिए जब हम लड़ रहे थे तो वहाँ उनके घर में बहुत लोग आते थे, तो उन्हीं लोगों को देखकर, उनकी बातें सुनकर उनमें देशभक्ति और संघर्षशीलता के संस्कार आए। प्राथमिकीं शिक्षां समाप्य सा शांति निकेतनम अगच्छत्। और प्राथमिक शिक्षा को समाप्त करके वह शांति निकेतन में गई।
तत्र गुरुदेवस्य रवीन्द्रनाथ ठाकुरस्य सान्निध्ये भारतीयसंस्कृतेः मानवप्रेम्णः च महतीं शिक्षां प्राप्नोत्। और क्या हुआ कि वो जब शांति निकेतन में गई तो वहाँ गुरुदेव रविंद्रनाथ ठाकुर के पास, अर्थात रविंद्रनाथ टैगोर के पास से ही भारतीय संस्कृति और मानव प्रेम की महान शिक्षा प्राप्त की। ठीक है, पहले उन्होंने प्राथमिक शिक्षा कंप्लीट किया, किसमें? प्रयाग और पूना नगर में उनकी प्राथमिक शिक्षा कंप्लीट हुई। फिर वो शांति निकेतन गई, जहाँ गुरुदेव या कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर के पास उन्होंने भारतीय संस्कृति और मानव प्रेम की महान शिक्षा प्राप्त की। तस्याः उच्च शिक्षा इंग्लैंड देशे ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालये संपन्ना। और उनकी उच्च शिक्षा, हायर एजुकेशन, इंग्लैंड देश में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में संपन्न हुई। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उन्होंने हायर एजुकेशन कंप्लीट किया। जवाहरलाल नेहरू बहुधा स्वतंत्रतायै आन्दोलनं कुर्वन् कारागारम् अगच्छत्। जवाहरलाल नेहरू बहुत बार स्वतंत्रता के लिए आंदोलन करते हुए जेल गए। कारागारात् स इन्दिरायै अनेक पत्राणि प्रेषितवान्। कारागार अर्थात जेल, तो जेल में मतलब जेल से, जेल से क्या, जेल से उन्होंने इंदिरा के लिए अनेक पत्र भेजे। मीन्स इंदिरा गांधी को या इंदिरा को बहुत से लेटर्स लिखे उन्होंने जेल से। ठीक है, उसके बाद देखिए, एतानि पत्राणि पुत्र्याः कृते पितुः पत्राणि इति नाम्ना पुस्तकरूपेण प्रसिद्धानि सन्ति। और ये जो भी पत्र थे, जो भी उन्होंने मतलब जवाहरलाल नेहरू ने इंदिरा को लिखे, वह ये सब पत्र पुत्री के लिए पिता के पत्र इस नाम से पुस्तक के रूप में प्रसिद्ध है। आप देखिए फिर कितने अच्छे से सब कुछ उन्होंने लिखा होगा कि उनके जो ले, उनके जो लेटर्स थे वो भी एक पुस्तक के रूप में प्रसिद्ध हो गए।
उनके लेटर्स क्या हुए? पुस्तक के रूप में प्रसिद्ध हो गए। आगे देखिए क्या लिखा है, तेभ्यः ज्ञायते यत् नेहरूः स्वपुत्रीं विदुषीं दूरदर्शिनीम् ऊर्जस्वलां च द्रष्टुम् ऐच्छत्। द्रष्टुम् ऐच्छत् मतलब उनसे जाना जाता है कि नेहरू अपनी पुत्री को विदुषी, दूरदर्शिनी और तेजस्वी देखना चाहते थे। इंदिरायाः एते गुणाः प्रसिद्धाः सन्ति। इंदिरा के ये गुण प्रसिद्ध है। सो स्टूडेंट्स, जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और कोई भी डाउट या क्वेरी हो, कहीं पर कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए। तो चलिए आगे देखते हैं। स्वमातुः कमला नेहरूतः सत्यस्य शुद्धान्तःकरणस्य च शिक्षाम् अलभत। और अपनी माता कमला नेहरू से सत्य और शुद्ध अंतःकरण अर्थात शुद्ध मन की शिक्षा को प्राप्त किया। बाल्यकाले एव तया वानरसेना इति नाम्नी बालकानां संघटना कृता। और बाल्यकाल में ही, बचपन में ही उनके द्वारा वानर सेना नाम से बच्चों का संगठन किया गया। तस्याः विवाहः फिरोज गांधीना सह अभवत्। सह अभवत् मतलब सह अभवत्, तो उनका विवाह फिरोज गांधी के साथ हुआ। तौ दंपति स्वाधीनता आंदोलने कारागारं कारागारं गतवन्तौ। और वह दोनों पति पत्नी स्वाधीनता के आंदोलन में जेल गए। 1960 तमे ख्रीष्टाब्दे तस्याः पतिः स्वर्गम् अगच्छत्। और 1960वीं ईस्वी में उनके पति अर्थात फिरोज गांधी स्वर्गवासी हो गए।
लाल बहादुर शास्त्रिणः मृत्योत्तरं सा भारतस्य प्रधानमन्त्री अभवत्। लाल बहादुर शास्त्री की मृत्यु के बाद वह भारत की प्रधानमंत्री हुई। कौन? इंदिरा गांधी। तत्पदम अंगीकृत्य सा देशसेवायां सर्वभावेन संलग्ना जाता।
और उस पद को स्वीकार करके, तत्पदम अंगीकृत्य मीन्स उस पद को स्वीकार करके वह देश सेवा में पूर्ण रूप से संलग्न हो गई। अधिकोषाणां राष्ट्रीयकरणं भूतपूर्वराज्ञां विशिष्टाधिकाराणां समाप्तिः तेषां नैजधनदानस्य अर्थात प्रिवी पर्स अन्तः भूमिसम्पत्त्योः सीमा निर्धारणं चेत्यादीनि कार्याणि तस्याः महत्त्वम् उद्भासयन्ति। बैंकों का राष्ट्रीयकरण, अधिकोष अर्थात बैंक, तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण, भूतपूर्व राजाओं के विशिष्ट अधिकारों की समाप्ति, मीन्स पहले के जो राजा थे, जैसे उनका होता था ना राजा का बेटा राजा ही बनेगा, तो वो सारी जो चीज़ें थी, वो जो विशिष्ट अधिकार थे, वो सब कुछ उनकी समाप्ति। फिर उनके अपने धन के दान का अंत और भूमि संपत्ति की सीमा का निर्धारण इत्यादि कार्य उनके महत्व को प्रकट करते हैं। बांग्लादेशस्य मुक्तिसंग्रामे भारतीय सेनां प्रेष्य तया अपूर्व साहसं कृतम्। बांग्लादेश की मुक्ति संग्राम में भारतीय सेना को भेजकर उनके द्वारा अपूर्व साहस किया गया। भारतस्य सहयोगेनैव बांग्लादेशः स्वतंत्रः जातः। और भारत के सहयोग से ही बांग्लादेश स्वतंत्र हुआ। सा जीवनपर्यन्तं भारतस्य कल्याणाय निर्धनानाम् उत्थानाय च प्रयत्नम् अकरोत्। और उन्होंने अपने जीवन पर्यंत भारत के कल्याण और निर्धनों के उत्थान के लिए प्रयत्न किया। दरिद्रताम अपनय इति तस्याः उद्घोषणा आसीत्। दरिद्रता को दूर हटाओ, यह उनका नारा था।
नैन्टीन् एय्टि फोर् तमस्य ख्रीष्टाब्दस्य अक्टूबर् मासे एकत्रिंशत् दिनाङ्के सा एकस्य स्वरक्षकस्यैव गोलिकाभिः वीरगतिं प्राप्नोत्। 1984 ख्रीष्टाब्द में मीन्स ईयर 1984 में अक्टूबर के एकत्रिंशत् अर्थात थर्टी वन थर्टी फर्स्ट अक्टूबर सा एकस्य स्वरक्षकस्य एव मीन्स वह एक अपने ही बॉडीगार्ड या रक्षक के गोली का भी ही वीरगतिम प्राप्नोत्, गोली के द्वारा वीरगति को प्राप्त हुई। मीन्स 1984 में थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को अपने एक बॉडीगार्ड के गोली के द्वारा वह वीरगति को प्राप्त हुई। सर्वे जनाः तां शांतिदूती इति रूपेण श्रद्धया स्मरन्ति। सभी लोग उनको, किसको या किनको, इंदिरा गांधी को शांति दूती इस रूप में श्रद्धा के साथ स्मरण करते हैं। तस्याः समाधिस्थलं शक्तिस्थलम इति नाम्ना प्रसिद्धम अस्ति। और उनकी जो समाधि स्थल है वह शक्ति स्थल इस नाम से प्रसिद्ध है। सो स्टूडेंट्स, आई होप आप लोगों को ये चैप्टर क्लियर है। कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में पुट कर दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.